Question number one is a very simple question. यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि we have to find out the angle of elevation. Angle of elevation हमें फाइंड करना है of the sun if a six feet man cast a three point five feet shadow. एक आदमी है जिसकी हाइट है सिक्स फीट, ठीक होगी ना। अब इसका शेडो बन रहा है, शेडो जो है उसका जो लेंथ है वो थ्री पॉइंट फाइव फीट है, ठीक है। तो अगर हम ए बी कह देते हैं this is height of the man, और ए सी जो है ये क्या बन रहा है जी, शेडो। तो कितनी इसकी हाइट थी, दिस इज़ सिक्स फीट, और शेडो कितना बन रहा है, दिस इज़ थ्री पॉइंट फाइव फीट। तो एंगल ऑफ एलिवेशन, अगर अब यहाँ पे एक आदमी इस शेडो के इस पॉइंट के ऊपर खड़ा होके सन को देख रहा है, जो कि सन यहाँ पे मौजूद है, तो इसको जब वो देखेगा तो जाहिर सी बात है कि ये इसका एक एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, ठीक है जी। तो ये आपका जो एंगल ऑफ एलिवेशन है, this is we have to find out कि ये एंगल थीटा जो है, इस एंगल थीटा की क्या वैल्यू है। तो एक ट्रायंगल हमारे पास बन रही है, ट्रायंगल ए बी सी। सबसे पहले हम बता देंगे कि जो हाइट ऑफ द मैन है ये ए बी है हमारे पास। सोल्यूशन में हम आ जाते हैं। तो आदमी की जो कद है, आदमी की जो ऊंचाई है वो कितनी है जी, सिक्स फीट। सो जाएगी this is height of man, ठीक है। आदमी का जो कद है या उसकी जो ऊंचाई है हमारे पास ए बी से हमने इसको शो किया हुआ है, ए बी हमारे पास आ रहा है जी सिक्स फीट। उसके बाद जो लेंथ ऑफ शेडो है, यानी कि साए की लंबाई, तो साए की जो लंबाई है या लेंथ ऑफ शेडो, ये आप देख सकते हैं आपके पास ए सी के बराबर है, जिसको हम ए सी लिख सकते हैं, मेजर ए सी, ये हम यहाँ पर भी एम लिख सकते हैं मेजर के लिए। अच्छा जी, तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, थ्री पॉइंट फाइव। अगर हम इसमें देखें, ये आपके पास एक राइट एंगल ट्राइंगल है और इस राइट एंगल ट्राइंगल में आप जानते हैं कि आपके पास परपेंडिकुलर है और ये आपके पास बेस है। तो जब आपको परपेंडिकुलर भी मालूम हो और बेस भी मालूम हो, तो ऐसी कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो है जो इन दोनों को आपस में कनेक्ट करती है, यानी कि अमूद को और कायदा को, या परपेंडिकुलर और बेस को। तो आप जानते हैं कि वो टेन थीटा की रेशो होती है। तो हमें यहाँ से फाइंड क्या करना था, एंगल ऑफ एलिवेशन, या सिंपली आप उसको एंगल लिख लें, this is we have to find out. तो आप बताएं कि in this right angle triangle, ये हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए बी सी, और इसके अंदर आप जानते हैं कि टेन थीटा जो रेशियो है हमारे पास, ये क्या होता है जी, this is perpendicular divided by base, and we know it very well. यहाँ पे परपेंडिकुलर हमारे पास क्या है जी, मेजर ऑफ ए बी, और बेस हमारे पास क्या है, मेजर ऑफ ए सी, हम इसको लिख सकते हैं। तो इनकी जो दोनों की वैल्यूज़ हमारे पास मौजूद हैं, so we put both of the values here. आप जानते हैं कि ए बी आपके पास सिक्स फीट था और ए सी आपके पास थ्री पॉइंट फाइव है। अब हम इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो इसका आंसर हमारे पास आ रहा है वन पॉइंट सेवन वन फोर। तो हमें क्योंकि थीटा फाइंड करना है तो टेन को हमें उस तरफ लेकर जाना पड़ेगा, तो वहाँ पे जाके टेन इनवर्स हो जाएगा। तो थीटा हमारे पास क्या आ रहा है जी, tan inverse, tan inverse of one point seven one four, और ये वैल्यू हम with the help of calculator find कर सकते हैं। So this equals to fifty nine point seven four degrees. तो इस तरह से हमने एंगल ऑफ एलिवेशन फाइंड कर लिया।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। elearning science tv एक एजुकेशनल चैनल है जिसका मकसद mathematics और साइंस की जो मज़ामीन हैं इनको हमारे तलबा तक वीडियोज़ की फॉर्म में आसान सूरत में मुहैया करना है। आप तमाम हज़रात से और ख़वातीन से गुजारिश है कि इन वीडियोज़ को हमारे तलबा तक जो भी आपके सोशल सर्कल के अंदर मौजूद हैं उन तक पहुँचने में आ, मदद करें और elearning science tv को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ दिया गया बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। क्वेश्चन नंबर 2 इज़ कि हमारे पास एक ट्री है जिसकी शेडो जो कास्ट हो रहा है वो 40 मीटर है और एंगल ऑफ एलिवेशन जो है इसका सन के साथ this is 25 degrees. So we have to find out height of the tree. तो हम इसमें सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास एक ये ट्री है, तो यहाँ पे हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हमारे पास एक ट्री है and we name it as A B. For example ये ए है और ये बी है। तो इस जो हमारे पास दरख्त है इसकी हाइट ये हमने मालूम करनी है और इसका जो शेडो है ये अगर हम इसको पॉइंट सी कह देते हैं तो ए सी जो है ये जब सूरज की रोशनी इस पर पड़ रही है तो ये यहाँ पे शेडो या इसका साया बन रहा है। तो साया जो है हमारे पास कितना इसकी लेंथ आ रही है 40 मीटर। तो ए सी हमारे पास या सी ए की लंबाई कितनी आ रही है 40 मीटर। और एक और इम्पोर्टेंट बात उसने हमें बताई कि angle of elevation is of sun is 25 degree. तो जो ज़ाविया सऊद यहाँ पे बन रहा है वो हमारे पास 25 डिग्री है, यानी कि ये आपके पास जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा theta equals to this is 25 और ये हमारे पास जो एंगल है this is angle of elevation या ज़ाविया सऊद। अब जो इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से गिवन है वो क्या है, सबसे पहले तो हम बता देते हैं कि हमारे पास जो इसका साया या लेंथ ऑफ शेडो, तो लेंथ ऑफ शेडो इसको हमने यहाँ से किससे शो किया हुआ है, measure of A C. So measure of A C हमारे पास कितना आ गया जी, 40 मीटर। दूसरी इंपॉर्टेंट बात एंगल ऑफ एलिवेशन, तो एंगल ऑफ एलिवेशन लिख लें या ज़ाविया सऊद या सिंपल आप एंगल लिख सकते हैं। तो एंगल ऑफ एलिवेशन जो है ऑफ सन इसको हमने थीटा से शो किया हुआ है, ये हमारे पास है 25 डिग्रीज। यहाँ से हमें फाइंड क्या करना है, height of the tree. So height of tree इस ट्राइंगल में हमने इसको शो किया हुआ है ए बी के साथ। So measure of A B this is we have to find out. So measure of A B ये हमें फाइंड आउट करनी है। अब ये देखें जो हमारे पास ये ट्राइंगल बन रही है right angle triangle, in right angle triangle A B C हम यहाँ पे देख सकते हैं कि क्योंकि ये राइट एंगल ट्राइंगल है तो हमारे पास जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है हम उनका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास बेस है और ये हमारे पास परपेंडिकुलर है, तो क्योंकि हमें परपेंडिकुलर फाइंड आउट करना है तो हमने ऐसी रेशियो देखनी है जो परपेंडिकुलर को यानी कि अमूद को और कायदा को आपस में कनेक्ट कर दे। तो ये हमारे पास रेशियो कौन सी होगी, ये होगी tan ऑफ थीटा।
तो टेन ऑफ थीटा जो होता है हमारे पास, ये अमूद बटा कायदा या परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस। तो अब आप इसमें देख सकते हैं कि परपेंडिकुलर हमारे पास क्या था, this is measure of A B, और हमारे पास यहाँ पे बेस क्या है, measure of A C. Theta की वैल्यू हमारे पास क्या थी, 25। So we put it here, tan 25 equals measure of A B. A B की वैल्यू हमें मालूम करनी है, सो इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं। और जो ए सी है हमारे पास यानी कि शेडो, ये 40 मीटर था। अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए इसको हम अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो मेजर ऑफ ए बी यानी कि हाइट ऑफ द ट्री या दरख्त की ऊंचाई, ये किसके बराबर आ जाएगा, 40 मल्टीप्लाई बाय टेन ट्वेंटी फाइव। तो टेन ट्वेंटी फाइव की वैल्यू हम कैलकुलेटर से मालूम कर सकते हैं, 0.466। अब हम इन वैल्यूज को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, so we get the answer, this is eighteen point six five, eighteen point six five metre. तो दरख्त की जो लंबाई है, ऊंचाई या height of the tree, this equals to 18.65 metre.